हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए Brown Chutney और Green chutney की बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी लेकर आई हूँ। इस Chutney के साथ आप जनरली चाट या फिर भेल या फिर Dhokla या समोसा वगैरह एंजॉय करते हैं। तो ये सारी रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में chaat and snacks, chaat and snacks playlist में जाकर आप ये सारी रेसिपीज़ देख सकते हैं वहाँ पर। सो फ्रेंड्स, चलते हैं बनाते हैं हमारी खट्टी मीठी Brown Chutney. तो यहाँ पर मिठास के लिए मैंने लिया है खजूर, ये काफ़ी सारा है, dates है, और उसके बाद हमने खट्टेपन के लिए लिया है यहाँ पर इमली। तो मिठास के लिए खजूर और खट्टेपन के लिए इमली। इस Chutney में हम ना तो चीनी यूज़ करेंगे ना ही गुड़ यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर खजूर और इमली दोनों में ही हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल देंगे, इतना कि जितना हम ये दोनों अच्छी तरह से भीग जाए, और हम इन्हें एक से दो घंटे के लिए छोड़ देंगे भीगने के लिए, ताकि ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। फ्रेंड्स, जो हम जनरली Imli ki chatni बनाते हैं उसमें हम इमली के साथ में चीनी, गुड़ या कॉर्न स्टार्च मिलाते हैं उसको गाढ़ा करने के लिए। तो यहाँ पर हम वो सब नहीं डाल रहे हैं, सीधा इसमें हम खजूर डाल रहे हैं, जिससे कि आपको टेस्ट के साथ साथ हेल्थ भी मिल रहा है। फ्रेंड्स, अब यहाँ पर एक घंटा हो चुका है, चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर इमली और खजूर दोनों ही अच्छी तरह से भीग कर सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इमली को थोड़ा मैश कर लेंगे ताकि इसका जो पल्प है वो सेपरेट हो जाए इसके डंठलों से और बीज से। उसके बाद हम इसे छान कर अलग कर लेंगे। अब देख लीजिए, खजूर को भी एक बार चेक कर लेंगे सॉफ्ट है कि नहीं। तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से पिसने के लायक सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि एक मिक्सर ग्राइंडर जार लेंगे और उसमें हम सारे खजूर को डाल देंगे। इसमें तो वैसा कुछ बीज या कचरा नहीं था, बट ये जो इमली है इसके साथ में थोड़ी सी डंठलें हैं, थोड़ा सा बीज वगैरह है, तो हम इसको छान लेंगे ताकि जितना भी डंठल है जो हमें नहीं चाहिए कचरा वगैरह उसको हम छान लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पर इमली का पल्प भी हमने जार में रख लिया है। अब हम इसे पीस कर इसका स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए खजूर और इमली का पेस्ट यहाँ तैयार हो गया। आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा है। तो इसमें हमें अलग से कोई भी कॉर्न स्टार्च वगैरह मिलाने की ज़रूरत नहीं है। चलते हैं आगे, अब हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो एक छोटे से जार में एक इंच अदरक के टुकड़े को छोटा छोटा काट कर डाल देंगे। उसके बाद दो से तीन हरी मिर्च आप डाल लीजिए। इसकी जगह पर आप लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं, उससे कलर अच्छा आ जाता है। सो फ्रेंड्स, इसके बाद हम डालेंगे एक छोटा चम्मच सौंफ, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है ये खट्टी Meethi chatni में। और उसके बाद आधा छोटा चम्मच या एक चौथाई चम्मच के जैसा हम जीरा डाल देंगे टेस्ट के लिए। उसके बाद हम आठ से दस दाने काली मिर्च डाल देंगे इसमें साबुत। उसके बाद थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से बिल्कुल पीस लेंगे, हमें इसका पेस्ट तैयार करना है। सो फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ पर हमारा Chutney के लिए मसाला तैयार हो गया है। सो फ्रेंड्स, अब हम एक स्टील की कढ़ाई लेंगे। आप आयरन या फिर एल्यूमिनियम की कढ़ाई बिल्कुल ना लें, क्योंकि वो इमली के साथ रिएक्ट करता है और हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। अब इस कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डाल लेंगे, एक से दो चम्मच तेल। जैसे ही गर्म हो जाता है उसमें एक छोटा चम्मच राई डाल देंगे। राई को हम फूटने देंगे। जैसे ही चटकने लगेगा हम इसको थोड़ा सा ढकेंगे ताकि ये फेस वगैरह पर ना आ जाए। राई जैसे ही चटक जाता है हम उसमें थोड़ा सा करी का पत्ता डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप अगर डालना चाहें तो डालें या फिर आप स्किप भी कर सकते हैं।
अब यहीं पर हम वो मसाला डाल देंगे जो हमने पेस्ट तैयार करके रखा है चटनी के लिए। इसको डालने के बाद हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और साथ में हम डाल देंगे ये खजूर और इमली वाला पेस्ट जो हमने तैयार करके रखा था। अब इसके बाद हम इसे अच्छी तरह से बिल्कुल मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे और हमें इस चटनी को पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से बॉईल होने के लिए छोड़ देना है। तो आप इसे बॉईल होने के लिए छोड़ दीजिए। अब यहीं पर हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच नमक का, इससे ये बैलेंस होता है, इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। नमक डालने के बाद अच्छी तरह से बिल्कुल मिक्स कर लीजिए। फ्रेंड्स, ये जैसे जैसे बॉईल होता जाएगा इसका कलर चेंज होता जाएगा। आप देखेंगे कि धीरे धीरे ये डार्क ब्राउन कलर में हो जाता है। तो अब पूरे पाँच मिनट ये हो चुके हैं इसको उबलते हुए और ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये। अभी आप ये जो जिसे देख रहे हैं ये काफ़ी देखिए गाढ़ा भी है और एकदम फ्री फ्लोइंग और बहुत बढ़िया है। तो हमें बस ऐसा ही कंसिस्टेंसी चाहिए चटनी का, क्योंकि जब ये ठंडा होगा तो ये थोड़ा सा गाढ़ा और होता है। अभी तो गर्म है इसलिए ये आराम से बिल्कुल फ्री फ्लो हो रहा है। तो यहीं पर बस हमें इतना ही उबालना है। इसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। उसके बाद हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे एक दूसरे बर्तन में। आप देखेंगे जैसे जैसे ये ठंडा होगा वैसे वैसे इसमें गाढ़ापन आएगा। ये देखिए हमारा Brown chutney खजूर और इमली वाला कितना अच्छा इसका कंसिस्टेंसी है। मैं आपको एक बार ये दिखा देती हूँ। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। सो फ्रेंड्स, आप भी ये ज़रूर बनाइए। अब चलते हैं आगे, बनाएंगे दूसरी चटनी यानी हमारी Green chutney. तो इसे कैसे बनाना है देखते जाइए। इसके लिए मैंने थोड़ा सा रोस्टेड मूंगफली यानी कि भुनी हुई मूंगफली ली है। इसे हम क्या करेंगे, अपने हाथों में रख कर रब करके इसका छिलका निकाल लेंगे। आप चाहें तो इसका छिलके के साथ में भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट थोड़ा सा इसका कलर ज़्यादा अच्छा आता है जब हम इसके छिलके निकाल देते हैं। सो फ्रेंड्स, आप चाहें तो इस पर हथेलियों से इस तरह से रब करते हुए भी इसका छिलका निकाल सकते हैं। और एक बार जब सारा छिलका निकल आए तो आप इसे फूंक कर इसके छिलके को उड़ा सकते हैं। तो आपको ये देखिए इस तरह से मूंगफली मिल जाएगी। अब हम एक ग्राइंडर जार लेंगे और उसमें डालेंगे हरी मिर्च। आप तीन से चार हरी मिर्च यूज़ कर सकते हैं चटनी के लिए। इसके बाद हम इसमें चार से पाँच लहसुन की कलियाँ यूज़ करेंगे। उसके बाद ये जो हमने बिना छिलके वाली मूंगफली है वो यूज़ कर लेंगे, इसमें डाल देंगे। उसके बाद एक चौथाई चम्मच हम जीरा डाल देंगे साबुत। उसके बाद हम डालेंगे धनिया के पत्ते चॉप किए हुए। ये देखिए इस तरह से धनिया का पत्ता काफ़ी सारा डालना है। उसके बाद एक नींबू लेंगे हम। नींबू का रस हमें एक से डेढ़ चम्मच लेना है, इसलिए एक नींबू ले लीजिए और उसका रस इसमें डाल दीजिए। खट्टापन के लिए आप चाहें तो इसमें आमचूर भी डाल सकते हैं, या फिर अगर कच्चा आम अवेलेबल है तो आप वो भी डाल सकते हैं। बेसिकली हमें इसे सिर्फ खट्टा करना है। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और उसके बाद हम इसका बिल्कुल ही स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसे अच्छी तरह से पीस लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है इसका Green chutney का। और देखिए कितनी अच्छी इसकी कंसिस्टेंसी है, ना बहुत ज़्यादा पतली है ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, मीडियम बिल्कुल ठीक बढ़िया सा चटनी यहाँ तैयार हुआ है। अब इस चटनी को हम एक बाउल में रख देंगे और उसके बाद लास्ट में हम इसमें नमक मिलाएंगे। तो आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ सफ़ेद नमक डाला है। आप चाहें तो इसमें काला नमक डाल सकते हैं या फिर पिंक सॉल्ट भी डाल सकते हैं, आप जो भी यूज़ करते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये देखिए दोनों ही chutney यहाँ पर तैयार है। इसे आप चाट समोसे किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी है, अच्छी लगी है तो LIKE कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए, साथ ही मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। तो इस तरह के वीडियोज़ आपको फ्यूचर में भी मिलते रहेंगे। हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।